अब देखो सिक्स में क्या है, सिक्स में हमारे पास है ए ब्रैकेट में थीटा माइनस साइन थीटा और वाई में हमारे पास है a bracket one plus cos theta, ठीक है। तो यहां पे भी थीटा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे हम, तो d y by d theta a times theta minus sine theta. अब यहां पे क्या होता है, मैंने देखा कई बार बच्चे क्या करते हैं ना, ए में और इसमें प्रोडक्ट रूल लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप लगा सकते हैं, लेकिन प्रोडक्ट रूल लगाने की जरूरत नहीं है। अगर मैं आपसे कहूं डिफरेंशिएशन आपको करना है, अ, टू साइन एक्स का, तो कोई लगा सकता है यहाँ पे दो फंक्शन मान के, एक टू है और एक साइन एक्स है, प्रोडक्ट रूल लगा देगा। लेकिन एक स्टूडेंट ऐसा भी होगा जो ऐसे भी कर लेगा ना, टू बाहर कर देगा, कांस्टेंट है ना, और सिर्फ साइन एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा, तो ये भी तो सही है। तो ये मेथड यूज किया करो अगर कोई कांस्टेंट नंबर है तो। तो यहाँ पे जो ए बी सब है ना, वो कब सब कांस्टेंट है, तो ए को बाहर कर दो। अब जो बचा यानी ये, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, यानी कि डिफरेंशिएशन करेंगे थीटा का, और डिफरेंशिएशन करेंगे किसका, साइन थीटा का, ठीक है। और ये हमारा है d x upon d theta, समझ में आ रहा है, ये क्या है, d x upon d theta है। एक बार हम थीटा का डिफरेंशिएशन करेंगे थीटा के रिस्पेक्ट में, और एक बार हम साइन थीटा करेंगे थीटा के रिस्पेक्ट में, ठीक है। आया सबको समझ में? अब यहां पे कैसे होगा ये चीज देखो समझते हैं। तो dx by d theta equal to a theta का थीटा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कितना होता है, वन, तो यहां पे वन कर देंगे, और साइन थीटा का डिफरेंशिएशन कॉस थीटा, तो भाई ये हमारा आ गया dx by d theta, ये हमारी फर्स्ट कंडीशन आ गई, ठीक है। अब सिमिलर हम इधर करेंगे, d y by d theta करेंगे, तो d y by d theta is equal to d by d theta a bracket में वन प्लस कॉस थीटा, ऐसा है यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर ए जो नंबर है ए, इसको बाहर कर दें अगर, तो ये क्या आ जाएगा, a times d y by theta one plus cos theta, ऐसा आएगा। तो ए इंटू वन का डिफरेंस, अब देखो जैसे कांस्टेंट नंबर अगर अकेला है तो उसका डिफरेंशिएशन जीरो होता है, तो वन का तो जीरो हो जाएगा, और कॉस थीटा का क्या होता है, माइनस साइन थीटा, तो ये आ जाएगा माइनस का ए साइन थीटा फाइनली। तो ये आ गया d y by d theta. तो ये हमारी बन गई सेकेंड कंडीशन। अब हम लोग क्या करते हैं, हमेशा एक तरह क्या करेंगे, सेकेंड अपॉन वन कर लेंगे, सेकेंड अपॉन फर्स्ट कंडीशन क्या करेंगे, सेकेंड अपॉन फर्स्ट कंडीशन यहाँ पे कर लेंगे। तो भाई जब आपने सेकेंड अपॉन फर्स्ट किया तो यहाँ पे d y by d theta है, d y by d theta upon यहाँ पे है d x by d theta, d x by d theta कितना, यहाँ पे माइनस का ए साइन थीटा अपॉन ए ब्रैकेट में वन माइनस का कॉस थीटा, ऐसा है हमारे पास। तो ये तो कट गया, तो d y by d d x आगे कितना, ए से ए कट गया, माइनस का sine theta upon one minus का कॉस थीटा, ऐसा रिजल्ट आ गया। हो सकता है आप इधर ही छोड़ दो और हो सकता है नंबर पूरे भी मिल जाएं, लेकिन कभी-कभी कुछ लोग काट भी सकते हैं, कहेंगे यार तुमने और सिंप्लीफाई क्यों नहीं करा। तो अगर हो रहा है तो कर दिया करो। अच्छा, वन माइनस कॉस बहुत फेमस है, ऐसा नहीं कि कोई नई चीज़ है। आपको याद हो अगर आपने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में सिंप्लीफाई करने वाले क्वेश्चंस किए होंगे तो वन माइनस कॉस बहुत बार सिंप्लीफाई किया होगा, या वन प्लस कॉस बहुत बार सिंप्लीफाई किया होगा, तो वो आपको करना है। तो वन माइनस कॉस में क्या करते हैं, अगर मैं आपको बताऊं तो कॉस टू थीटा का जो फॉर्मूला होता है ना, one minus two sine square theta, ये वाला यूज करेंगे, और एक साइन टू थीटा का फॉर्मूला यूज करेंगे, two sine theta cos theta. कोई चिल्लाने लगेगा तुरंत ही, सर हमको तो टू थीटा कहीं दिख ही नहीं रहा, आप क्या पढ़ा रहे हो सर, टू थीटा कहाँ से आ गया, ठीक है, हमें तो सर आपने इधर थीटा दिख रहा है। अरे महाराज तुमको बताया है ना कि ये टू थीटा वाले फॉर्मूले कभी भी यूज हो जाते हैं। लॉजिक ये है कि अगर यहाँ टू थीटा है तो यहाँ एंगल हाफ हो रहा है, ये टू थीटा का थीटा में भी अप्लाई हो सकता है, फोर थीटा में भी अप्लाई हो सकता है, सिक्स थीटा में भी अप्लाई हो सकता है। तो अब इन दो फॉर्मूले को मैं यहाँ पे और यहाँ पे अप्लाई करने जा रहा हूं, आप इतना नोट कर लीजिए, इसको मैं इरेज करने वाला हूं, ठीक है, कर लिया नोट, चलो वीडियो पॉज करके नोट कर लो इतना। अच्छा अब इधर से इरेज करते हैं और देखो कैसे अप्लाई करना है। तो हमारा अभी डी वाई डी एक्स कितना आया, d y d x equal to minus, देखो साइन थीटा है, साइन टू थीटा का फॉर्मूला है two sine theta cos theta, angle half हो रहा है ना, तो साइन थीटा में अगर आप इसको अप्लाई करोगे तो क्या आएगा, two sine theta upon two cos theta upon two upon one minus cos theta. तो one minus cos two theta का फॉर्मूला है one minus two sine square theta, यानी यहां भी एंगल हाफ हुआ है, देखो टू थीटा का क्या हो गया थीटा, एंगल हाफ। तो अगर मैं इसी को कॉस थीटा में अप्लाई करूंगा तो क्या वो one minus two sine square theta upon two आ जाएगा आया इसमें। देखो सेम चीज करिए, जैसे कॉस टू थीटा का formula one minus two sine square theta है, तो कॉस थीटा में अप्लाई करोगे तो आएगा one minus two sine square theta by two. तो डी बाई डी एस क्या आ जाएगा, minus two sine theta by two cos theta by two upon one, अब माइनस का मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का वन और ये प्लस का two sine square theta by two, one से वन कट गया, तो minus two sine theta by two cos theta by two upon two sine square theta by two d y by d x. तो टू से टू कट गया, एक साइन भी कट जाएगा, तो एक कॉस बचा एक साइन, और कॉस अपॉन साइन क्या होता है कॉट, तो क्या आंसर माइनस का कॉट थीटा बाई टू आ जाएगा। चेक कर लेते हैं, हाँ माइनस का कॉट थीटा बाई टू दे रखा है। तो देखो सिंप्लीफाई करना भी आपको आना चाहिए। वैसे भी ट्रिग्नोमेट्री में, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में और आपका भी इंटीग्रेशन आएगा उसमें भी ये सब सिंप्लीफाई बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब वन माइनस कॉस और वन प्लस कॉस। तो ये अगर आपको याद रहेंगे तो बहुत बेहतरीन काम आपके लिए हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? तो ये सिक्स में इस तरीके से आपको करना है।